हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारी चैनल दी वैलू नॉलेज पे जहाँ पे हम आपके लिए कुछ ऐसा इंपर्टन नॉलेज लेके आते हैं जो आपको आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइप में आगे बढ़ने में हेल्प करता है तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपर्टन टॉपिक के उपर और वो है अगर आप आपका फोन जो है रात भर चार्जिंग को लगा के रखते हो तो उससे क्या हो सकता है ये सारी चीज़ आज हम आपको एकदम सिंपल लेंगवेज में एक्स्प्लेन करेंगे तो आपने ये बहुत बार लोगों से सुना होगा कि अगर स्मार्ट फोन जो होता है पूरी रात भर अगर चार्जिंग को रखते है याने उसे ओवर चार्ज करते है तो आपका फोन जो है वो डैमेज हो सकता है ब्लास्ट हो सकता है या फिर फोन की बैटरी खराब हो सकती ह तो ये बात में कितने सच्चाई है तो जी हा दोस्तों ये बात में बिल्कुल भी सच्चाई है और आपको ये सारी चीज़ें नहीं करने चाहिए हाला कि आजकल कि जो modern smartphone से वो भी आते हैं एकदम smart battery के साथ आते हैं और battery जो है वो 100% चार्ज होने के बाद अपने आपको adjust कर लेती है लेकिन आपको ये risk कभी भी लेना नहीं चाहिए क्योंकि अगर battery में थोड़ा भी अगर temperature जादा हो जाता है तो उससे उसकी life जो है वो कम होती है और phone जो है वो blast होने का खत्रा भी होता है तो आप ये कभी भी नहीं चाहिएंगे कि आपके phone के साथ ऐसा हो तो अगर आपके life में कभी भी emergency आती है तभी आप ये चीज़े किया करो ये रात को phone जो है वो charging को लगाया करो लेकिन अगर आपके life में कोई भी ऐसी emergency situation नहीं आती है तो आप ये सारी चीज़े जो है वो अवाइड करो इसके अलावा एक चीज़ ये भी है कि आपने ये भी सुना होगा कि mobile जो भी charging पे लगाते है तब phone पे बात नहीं करने चाहिए यानि उस phone से जो है वो call receive या attend नहीं करना चाहिए तो ये बात में भी कितनी सच चाहिए तो जी हा दोस्तो आपको ऐसा भी करने से अवाइड करना चाहिए जबकि अगर कोई emergency call है तो आप receive कर सकते हो लेकिन अगर आपने phone जो है वो charging को लगाया है और अगर आप उसको कान पे लगा के बात करते हो तो दोस्तो इसमें भी बहुत ज़्यादा खतरा है क्योंकि इसमें radiation जो है बहुत ज़्यादा मातरा में निकलते है phone का temperature है वो भी बढ़ता है battery का जो temperature है वो बढ़ता है और इसकी वज़े से कुछ भी accident हो सकता है तो ये भी चीज़े आपको avoid करनी है इसके अलावा एक चीज़ ये भी है कि आप आपका smartphone जो है वही battery से वही charger से charge किया करो जो आपके mobile company ने आपके phone के साथ दी थी अगर आप कोई भी दूसरे company का अगर charger लगाते हो तो उससे क्या होगा कि आपके phone में काफी सारे voltage variation आएंगे कि उससे भी आपकी जो mobile की battery है वह damage हो सकती है उसकी life भी कम हो सकती है और वह warranty में भी cover नहीं होगी तो ये चीज़े भी आपको ध्यान में रखनी है हाला कि आपने देखा होगा कि आजकर कि ये smartphone है ये सारी जो हमने आजकर आज आज आपको चीज़े बताई उनको already मद्दे नजर रखती है और वो already इनको ये जो accident वगरे की होने के खत्रा है उनको risk जो है वो कम करने की कोशिश करती है लेकिन दोस्तों आप ये life में कभी भी नहीं चाहेंगे कि आपके phone के साथ और आपके साथ कोई भी ऐसी अनोनी हो जिससे आपको नुकसान पोच सकता है तो ये सारी जो smartphone यूज करने की जो etiquettes है जो habits है अच्छी habits है वो आप जो है वो हमेशा याद रखो और उस मताबित ही आप चलते रहो तो ये सारा knowledge आप अच्छे से याद करकर रखो दोस्तों और ये सारा knowledge आप आपके friends और रिष्थेदारों के साथ भी share कर सकते है ताकि उनको भी अपने life में कोई भी दिक्कत ना हो और दोस्तों इसके आलावा हमारी चैनल पर हमने आपके साथ बहुत सारा ऐसा valuable knowledge share किया है आप हमारे playlist में जाके टेकनोलोजी से लेके health तक और GKS से लेके करंट पर इस तक बहुत सारी जानकारी देख सकते हो और हमारा playlist एक पुरा ग्यान का भंडार है आप ये एक बार जरू चेक कर लेना क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारी useful information मिल जाएगी तो हमारे videos regularly देखते रहो हमारे videos को like करो हमारे चैनल को subscribe करो जिससे आपको ऐसी valuable information घरवेटे मिलते रहेगी और वो भी एकी channel से तो ये video में बस इतना ही था जल्दी मिलते हैं कुछ और important topic के साथ कुछ और interesting knowledge के साथ तब तक के लिए बाई बाई दोस्तो थैंक यू very much